विकास को दबोच लिया जाता है, मगर विकास बोलता है, मैं मजबूर था। मेरा बड़ा भाई कमल मुझे जान से मारने की धमकी दिया था और ये सब मैं मजबूरी में किया। विकास ने कमल की कमजोरी बताई, जिससे छोटू और श्वेत ने कमल को उसके गुप्त अड्डे में पकड़ लिया और उसे घर दबोचा। इतने में ही विजय दीनानाथ उर्फ महाराज और पूजी योद्धा आ जाती है। छोटू और श्वेत को रामगढ़ के आया जाता है। इसी बीच वापस विकास गाड़ी लेकर महाराज, श्वेत, छोटू, पूजी और हवेली लाता है, सब खुश हो जाते हैं। अब हवेली में महफिल जमी होती है। विकास जस्ट फील उर्फ चीकू को पहली बार देख के दीवाना हो जाता है और उसे देखता रहता है। अचानक जस्ट फील बोलती है, ओए हेलो, मुझे मार्केट जाना है, चलो भी। और विकास बोलता है, मेम साहब आपको हम मणिगढ़ का बाजार घुमाते हैं। यही सब के बीच दो सपेरे हवेली में प्रवेश करते हैं, जिनका नाम था डीएम उर्फ देव और नीलेश उर्फ महेश दल्ला। सन की बॉय बोलते हैं, आप लोग यहां? दोनों सपेरे बोलते हैं, यहां एक इच्छाधारी नागिन है, उसे पकड़ने आए हैं। अंकिता सिन्हा को शक होता है, आखिर क्या चाल है ये? छोटी उसी बरगद के पेड़ के पास जाता है। बस वो सोनल के बारे में सोच रहा होता है कि सोनल सामने आ जाती है। सोनल बोलती है, उस रात जो तुमने परछाई देखी वो परछाई मेरी ही थी। मैं तुमको कुछ बताना चाहती थी, मगर भानु उर्फ फनी बॉय के पास ऐसा ताबीज है जिससे मेरी शक्ति बेहद कम हो जाती है। छोटू बोलता है, बताओ क्या बात है? सोनल बोलती है, जो दो सपेरे हैं उन्हें भानु उर्फ फनी बॉय और मंथरा ने बुलाया है। छोटू बोलता है, ऐसा क्यों? सोनल बोली, जस्ट फील नागिन को पंडित आशुतोष तिवारी ने खास बुलाया है, जो सन की बॉय की जान की रक्षा करेगी। यही सारी बात बता के सोनल गायब हो जाती है। ये सारी बात छोटू अंकिता को बताता है। अंकिता सुन के सारी बात को विकास को बोलती है, जस्ट फील को घर मत लाना, सब हाल बताती है। विकास भी खुश हो जाता है क्योंकि उसे मौका मिल चुका था। इसी तरह ये बात सारी गुप्त रखी जाती है और सब वैसा चलने दिया जाता है। इसी तरह आज का भी तिलक चढ़ जाता है और कल पूर्णिमा की रात होगी। आशुतोष तिवारी, श्वेत, छोटू, अंकिता, पूजी और दोनों गढ़ की सरपंच के बीच सारा रणनीति बनती है। वही चीकू उर्फ जस्ट फील और ड्राइवर विकास राज कश्यप भी आ जाते हैं। वही दूसरी तरफ गद्दारों की साजिश अपने चरम सीमा में थी। अगले दिन सना खान, जो एक पैरानॉर्मल एक्टिविटी की विशेषज्ञ थी, इसी बीच एक शख्स था जिसका नाम था मोना देव जी थी तो बंगाल से, मगर वो मणिपुर में रहती थी। हवेली में अब शादी का उत्सव की तैयारी चालू हो चुकी थी। हवेली में आज पूर्णिमा की रात कुछ बड़ा होने वाला था, जिसका शायद किसी को अंदाजा नहीं था, मगर आज सारी रणनीति बनाई जा चुकी थी। दो सपेरे डीएम उर्फ देव, वही नीलेश उर्फ महेश दल्ला, ये दोनों सोनी, रोहित उर्फ चीकू, भानु प्रताप उसके बेटे और कौर उर्फ मंथरा हवेली की एक अलग कोठरी में एक भव्य हवन की तैयारी में थे।
यह हवन कोई मामूली हवन नहीं था, बल्कि यह हवन हवेली में मरी हुई जो गद्दारों की आत्मा थी, उन्हें जगाने का हवन था। एक तरफ सनकी बॉय द्वारा बुलाए गए सभी मेहमान अपनी रणनीति को अंजाम देने के पूरे तैयारी में थे। पूजी योद्धा विजय दीनानाथ चौहान उर्फ महाराज जी अपने सारे आदमी के साथ हवेली के चारों तरफ सख्त पहरेदारी दे चुके थे। पहरेदारी इतनी सख्त थी कि कोई परिंदा पर नहीं मार सकता था। वही सना खान जो पैरानॉर्मलिस्ट थी, श्वेत ठाकुर और अंकिता शर्मा जासूस के साथ हवेली में होने वाली रहस्यमय घटनाओं में नजर रखी हुई थी। छोटू शायर और दोनों गढ़ की सरपंच नेहा खान और सोनम पी के साथ शादी में होने वाली आवश्यक पूजा में किसी भी प्रकार का विघ्न बाधा न आए उसके इंतजाम थे। सिद्धार्य बावर्ची के साथ कुणाल चौकीदार खान पान की सामग्री का ध्यान रखा हुआ था। खबर थी कि सोनी द्वार जहर मिलाने की साजिश हो रही। ड्राइवर विकास राज कश्यप, इच्छाधारी नागिन उर्फ चीकू जस्ट फील का बॉडीगार्ड बना हुआ था। देखने में सब सामान्य हालात लग रहा था। वही दूसरी तरफ गद्दार लोग हवन का आरंभ करना शुरू करते हैं। एलियन उर्फ चौबे, जो एक अघोरी बाबा था, इन्हीं गद्दारों के साथ हवन को आरंभ करता है। हवन आरंभ होते ही काले बादल जो पूरे हवेली के चारों तरफ मंडरा जाते हैं, बहुत तेज से तूफान आता है। यह तूफान एक संकेत था कि बुरी आत्मा जाग चुकी है। सना खान को हवेली में नकारात्मक शक्ति जो बेहद ही ताकतवर है का एहसास होता है। श्वेत ठाकुर और अंकिता शर्मा सना खान के कहने पर अपनी रणनीति के अनुसार हवेली में बुरी शक्ति के प्रभाव को कम करने के लिए हवेली में अच्छी ताकतों को बुलाना की कोशिश में लग जाती है। नीलेश उर्फ महेश दल्ला और डीएम जो दोनों सपेरे थे, जस्ट फील उर्फ चीकू, जो एक इच्छाधारी नागिन थी, उसे अपने वश में करने के लिए बीन बजाना शुरू करते हैं। अचानक इच्छाधारी नागिन जो काली ताकत के प्रभाव को कम करने में अपनी शक्ति लगाई थी, वो शक्ति कमजोर होने लगती है, जिससे जस्ट फील अपने पूर्ण नागिन रूप में आ जाती है। वही विकास राज कश्यप ये सब देख बेहोश हो जाता है। अचानक से डाकू जो कमल कश्यप के आदमी थे, हवेली में हमला कर देते हैं। महाराज पूजी और अपनी पलटन के साथ एक घमासा युद्ध करते हैं। हवेली में भगदड़ का माहौल था, सब छुप जाते हैं। पूजी, महाराज, श्वेत और शायर छोटू अपनी अपनी बंदूक के साथ।
तोड़ मुठभेड़ होती है। इसी लड़ाई में मोना देव जो बंगालन थी, अपने गुरु बाबा को बुलाती है, क्योंकि पंडित आशुतोष तिवारी अकेले इतनी बुरी शक्ति के साथ नहीं नहीं निपट सकते थे। क्या होगा आगे? क्या बुरी ताकत गद्दार लोग जीत जाएंगे? क्या सन की भाई द्वारा बुलाए गए लोग अपनी सारी कसर लगा के शादी को सफल बना पाएंगे? जानने के लिए देखते रहे कसर, एक अनसुलझा रहस्य भाग चार। लेखक शायर छोटू तेजाब।